नमस्कार दोस्तों, सुवागत है आपका हिंदी नोले शो में तो दोस्तों, मान लेजे कि आपके पड़ोस में एक व्यक्ति है जिसकी नोकरी जा चुकी है, जिसके पास खाने के भी पैसे नहीं है आप उसकी मदद करते हैं आप उसे खाना देते हैं दवाईया देते हैं उसका ख्याल लख रहे हैं इतना है नहीं जरूत पड़ने पर उसके घर में कुछ तूट फूट हो जाती है तो उसे भी आप सही करवा देते हैं लेकिन वे व्यक्ति आपका एहसान मानने के बदले आपके उफरी पत्थर फिखने लगे आपको रहा चलते हुए गालिया देने लगे तो क्या ये बात सही होगी बिलकुल नहीं किसी भी हिसाब से सही नहीं है अब आप कहेंगे कि मैंने आपको ये बात क्यों पूछे तो इसका कारण है आप सभी जानते हैं कि जब से तालिबान का राज अफगानिस्तान में आया है वहाँ पर भुकमरी बड़ी है वहाँ पर बिमारिया फैल लई है महमारी का राज आ चुका है लोगों की हालत हद से ज़्यादा गंभीर है खाने पीने की चीज़ों के लिए लोग अपनी किड़ी तक बेज दे रहे हैं ये हालत है समय अफगानिस्तान की लेकिन भारत इसी बीच उनकी मदद कर रहा है सरकार ट्रक भर कर अनाज भिजवा रही है टनो टन खाने पिने की चीज़े भिजवाई जा रही है हम प्लेन में एमरजन्सी के तोर पर उनके लिए दवाईया वैकसिन हर एक चीज़ का इंतिज़ाम कर रहे हैं लेकिन इसके बदले भारत को मिला क्या इसके बदले में आज भारत को फल मिल चुका है फल हमें ये मिला है कि अफगानिस्तान के अंदर इस समय तालिबान का राज है तो तालिबान अपनी सेना खड़ी कर रहा है और उसी सेना में से इन्होंने अपनी एक बटालियन का नाम रखा है जी नाम क्या रखा है पानीपत और पानीपत बटालियन नाम र अप्पर चदाइए कर दी, जब उन्होंने भारत पर चड़ाइए करी तो उस समय उनका सामना हुआ भारत में मराथों से, और जहांपर ये लड़ाई हुई थी वो जगया थी पानीपत, पानीपत में अफगान और मराथों के बीच में लड़ाई लड़ी गई, लेकिन भारत उस से में कमजोर था कमजोर क्यूं कि हमारे हर इलाके प्रांतों में और छोटे छोटे राज्यों में बटे हुए थे और वो आपस में हमेशा लड़ते रहते थे वहीं एहमद शाबदाली ने अफगानिस्तान के सभी कभीलों को एकजुट करकर भारत पर हमला किया था और दोलत थी वो लूट कर ले गया लेकिन वो कहता है ना कि चोरी का माल मोरी से ही जाता है वही हुआ अब आज इस थिदी देख लीजिए भारत एक फलता फूलता देश है और अफगानिस्तान का क्या हाल है लेकिन तालीबान बाज आने को तयार नहीं है और भारत को चिड़ा के लिए इन्होंने अपनी एक बटालियन का नाम रखा है पानी पत लेकिन क्या इससे कुछ हासिल हो गाया भारत को कुछ फरक पड़ेगा कुछ भी नहीं उल्टा नुकसान हो सकता है क्योंकि भारत इस बात को देखकर शायद अफगानिस्तान को मदद भेजना बंद कर दे लेकिन मैं कहूंगा कि भारत सरकार ऐसा ना करे क्योंकि हमारा तालिबान से कोई सम्मद है ही नहीं हम तो अफगानिस्तान के लोगों की मदद करते हैं अफगानिस्तान के लोग पहले भी भारत का समर्थन करते थे आज भी करते हैं और आगे भी भारत का ही साथ देते रहें झाल झाल